हलो फ्रेंड्स आज मैं हूँ नरिमन पॉइंट मुंबई बहुत ही खूब सूरत यहां दृश्य है बहुत ही अच्छा और आज आये थे मुंबई नरिमन पॉइंट हूँ ने आपको भी बताते हैं देखिए कितने सुन्दर नजा रहे हैं और यहां पे यहां से स्टेशन से उतर के आते हैं जब आप तो यह सीन रहती है और बहुत ही सुन्दर द्रिश अगर आप देख पा रहे होंगे समुद्र है और उची उची लहरे उठ रही है और यह देखिए लहरे अगर इंज्वाय करना हो तो इंटरनेशनल मुंबई एक तरह का इंटर पॉर्णर आते हैं आपे और वर्ल लेविल का सिटी है और यह देखिए नरिबन पॉइंट बोलते हैं समुद्र बहुत लहरे हैं और बहुत ही सुन्दर द्रिश आप देख पा रहे होंगे यह नरिबन पॉइंट लोग यहां जॉगिंग करते हैं सुबे और मुंबई नगरी और यह लोग आये हुए हैं यहां पे देख सकते हैं और समुद्र आप देखिए यहां पे लहरे देखिए यह द्रिश देखने के लिए लोग विदेशों से आते हैं और जब भी देखिए आप इद्दम फ्रिस लगता है मन शान्त हो जाता है और बहुत ही अच्छा द्रिश आता है सुन्दर बहुत ही सुन्दर द्रिश नरिवन पॉइंट मॉंबई और ये कॉर्णर पर ऐसे बैठने के लिए बना हुगा है यहाँ पर लोग बैठते हैं यहाँ और किनारे किनारे आप देखिए यहाँ पर बहुत दूर तक कॉर्णर यह समुदर का किनारा हो जाता है और यह समुदर भी अरब सागर है तो आप देख सकते हैं मॉंबई यह एक इंटरनेशनल सिटी है तो देख सकते हैं आप बहुत फॉर्णर आते हैं और ये वेरी वेरी वी आईपी एरिया अपने मूवी वगएर हमें ये सब देखा होगा तो जो भी यहां आता है एक बार जरूर ये दिर्श्य देखना चाहता है और जब भी आप ये दिर्श्य देखेंगे अतुलनी ये बहुत ही सुन्दर पानी ही पानी समुद्र और ये किनारा और यहाँ पर देखिया ऐसे इसे पत्थर लगाए गए है सेफटी पॉपस के लिए और यह देखिये सुन्दर द्रिश यहाँ से ऐसे यह देखिये यहाँ सेफटी पॉपस के लिए है और यह सुन्दर द्रिश बहुत ही सुन्दर द्रिश है और लहरे जब भी इधर आती हैं तो एक कुछ साह के साथ आती है आपको जिंदगी में सिखाता भी है समुन्दर गहरे बनना और बहुत ही पानी होता समुन्दर है समुन्दर खास बाते लहरे आती है तो अगर प्लास्टिक बाटल या कोई चीज रहती दो कॉरनर पे छोड़ जाती लंदर रखता नहीं है समुन्दर हो रिटन कर देता है अगर कोई पाॉलीथेन या बॉटल आती है पुरिटन कर देता है तो यह देखिया हम बैठे हुए में लोग और यह देखिये तो यह देखिये मिस्टर पार्थ है इन्होंने बोला की I want to visit again and you do you like yes this is a good place yes she is a small baby Pranvi so they are enjoying this place देखिये तो नरीमन पॉइंट विस्वें ऐसे द्रिश से कम देखने को मिलते हैं तो आप देखिये किनारे किनारे उची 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 बिल्डिंगें हैं और समुंदर लाहर मारता हुआ और यहां से पानी विस्वें 70% पानी ही है और यहां से पानी ही पानी शुरू होता है और यह देखिये बहुत ही अतुलनी यह द्रिश जो यहां भी रहते हैं तो टाइम निकाल के आते हैं जॉगिंग करते हैं और चीजें गूमते रहते हैं और उची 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 बिल्डिंगें और इस तरह कि नजारे देखिए बहुत ही सुन्दर द्रिश तो जब भी मुंबई आए तो नरीमन पॉइंट आए जरूर ऐसे द्रिश देखने के लिए आपको जिंदगी भर याद रहेंगे ऐसे द्रिश अगर आप विजिट करते हैं तो और रहते हैं तब भी इसमें वीक में मन्त में निकाल के आएं और बहुत ही अच्छी हवा सुन्दर हवा सुन्दर लहरें पानी पानी मन को शांती बहुत ही अच्छा लगता है मैंने तो इंज्वाय किया आप जब भी आए तो यहां पे इंज्वाय करें थैंक यू अगर आपको यह इन्फॉमेशन यह जानकारी जयी। जयी।